ओके, तो लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि भाई अमाइंस क्यों बेसिक होते हैं, ठीक है। थोड़ा और उसके रीजन ढूँढने पे पता चला कि भैया कुछ फर्क इसका भी होता है। किसका सर? प्लस इंडक्टिव इफेक्ट या पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट, नाम लिख लो, पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट। पानी डालना। चलो भाई, तो सुनो कहानी क्या है। एवरीवन here पढ़ो, इन्फ्लुएंस पढ़ो, हाँ ऑन, ठीक है। अच्छा सब लोग यहाँ पे देखो, एवरीवन here notice करो, पहला बंदा हमारा एक्चुअली देखा जाए तो NH4 है। कम ऑन, पहले बंदे को ध्यान से देखो, कौन है वो? NH4 है। ओके, सेकंड बंदे के पास एक H हट के एक अल्काइल ग्रुप आ गया। नेक्स्ट बंदे के पास, नेक्स्ट बंदे के पास, है ना। और अगर आप नोटिस करोगे ना, जैसे ही अल्काइल ग्रुप आया ना, वो आपने नोटिस किया होगा अल्काइल के पास है ना एक एरो है, एरो है, है ना। सर ये क्यों दिया गया सर? सुनो, पढ़ो, <clears throat> इन्फ्लुएंस ऑन, सुनो क्या होता है, जैसे ही एक अल्काइल ग्रुप आता है, सुनो कहानी को ध्यान से, an alkyl group, an alkyl group exerts ये, सब बोलो, बोलो जोर से। बंदा हमारा जो आर है ना अल्काइल ग्रुप, जैसे ही वो अंदर आता है भैया, वो उसके पास एक प्रॉपर्टी है कि वो अपने इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन को दे सकता है, तो वो वही करता है। क्लियर लिखा हुआ है, क्लियर एकदम, हाँ, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग, और इस इफेक्ट को क्या बोलते हैं? और इलेक्ट्रॉन जब कोई रिलीज करता है ना तो उसको बोलते हैं पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट, इसलिए प्लस आई लिखा हुआ है, ठीक है। अब इससे क्या होता है, लिखा है विच स्टेबलाइजेस किसको? Positive charge on the atom bonded to it. इसका मतलब एवरीवन अगर आप नोटिस करोगे, पॉजिटिव बंदा कौन था यहाँ पे? नाइट्रोजन। अमोनिया का हमारा जो नाइट्रोजन है वो पॉजिटिव था। जैसे ही अल्काइल ग्रुप आया तो अल्काइल ने अपना इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया, है ना। तो लिखा है इसके वजह से ये जो अमोनिया है ना, आ, पहले के कंपैरिजन में थोड़ा लिखा है ना, which stabilizes positive charge on atom bonded to it. अच्छा फिर क्या हुआ भैया, एज वी मूव, पढ़ो पढ़ो जोर से यार, हाँ, अगर आप नोटिस करोगे वो क्या बोल रहा है, जैसे जैसे हम यहाँ से इसकी तरफ जाएँगे, मतलब सर पहले ये बंदा था एन एच फोर, है ना, ये कौन था सर? हाँ, टू बी मोर करेक्ट इसको हम ऐसा बोल सकते हैं, बोलो क्या, जोर से बोलो। अब उसके बाद एक आर आया, फिर दो आर आया, फिर धीरे धीरे, है ना, मतलब हम लोग कहाँ तक पहुँच गए? तो जैसे जैसे हम यहाँ से वहाँ जा रहे, क्या हो रहा है, the number of alkyl group bonded to nitrogen goes on. अब आप सोचो ना, आपको क्या लगता है एक आर आने से क्या होता है, वो हमको यहाँ बताया गया था। एक आर आने से नाइट्रोजन स्टेबल होता है, तो दो आर आने से और स्टेबल होगा, तो तीन आर आने से, तो अगर आपको ये आपसे बड़ा डिफिकल्ट सवाल पूछा कि भैया इन चारों में सबसे ज्यादा स्टेबल कौन है, तो क्या बोलोगे? हाँ, टर्शरी है ना, क्योंकि भैया इसके पास एक आर था तो उसने स्टेबल कर दिया, बाजू वाले के पास और ज्यादा स्टेबिलिटी, उसके बाजू वाले के पास, तो कहना से जैसे जैसे हम लोग यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, स्टेबिलिटी धीरे धीरे, यही तो बोल रहा है, यही तो बोल रहा है वो आगे देखो, हम्म, this results in increasing, oh, increasing stabilization of the conjugate acid, okay, and thereby increasing order of, हाँ, अब एवरीवन जैसे जैसे एवरीवन क्या होगा भैया, स्टेबिलिटी बढ़ेगी। हमने पहले सुना था लास्ट लेक्चर में, अगर आपने घर पे जाके सुना होगा, रिवाइज किया होगा, तो हमने लास्ट लेक्चर में सुना था कि जैसे जैसे स्टेबिलिटी बढ़ती है वैसे वैसे क्या, कौन सा स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ, बेसिक, जैसे जैसे स्टेबिलिटी बढ़ेगी, यही तो कनेक्शन था बेसिसिटी और स्टेबिलिटी के बीच में, कि जब ये बढ़ेगा स्टेबिलिटी बढ़ेगी, बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ेगा, बेसिसिटी भी बढ़ेगी। तो वही होता है यहाँ पे एवरीवन भैया, जैसे जैसे हम लोग यहाँ से यहाँ जा रहे हैं ना, स्टेबिलिटी बढ़ रही है, तो स्टेबिलिटी के साथ साथ बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ रहा है। ओके, तो भैया क्या पढ़ा भैया हमने इसमें, क्या लाता, टॉपिक का नाम क्या था वो बोलो ना, तो इस टॉपिक में हमने पढ़ा कि भैया जब है ना इस बंदे पर, कौन है सर ये? देखो यार ये बंदे का एक्चुअल नाम ये है, सब बोलो जोर से बोलो। हाँ ये, और ये कहानी आप देख चुके हो बहुत पहले, बहुत पहले हमने एक रिएक्शन देखा था, बहुत पहले, बहुत पहले, बहुत पहले। और वहां पे ये, देखो यही, यही बंदा, ये यही है, यही है, ये देखो पहले बंदा कौन था बोलो ना, मतलब इसके पास एक एच, एक एच, एक एच, ऐसा तीन एच थे। बाद में क्या हो गया एवरीवन, ये एच टू ने आके अपना एक एच भी है ना, तब इसके पास एच, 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 एक और एच, चार एच हो गए। इसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? हाँ, और ये सब मैंने बताया था लॉरी, ब्रॉन्स्टेड, लुईस वगैरह, यार लेक्चर देख लेना अच्छे से, ठीक है, फाइन। तो इसका मतलब है ये जो बंदा आपके सामने यहाँ पे खड़ा है ना भैया, ये बंदा वही बंदा है जो वहां था, जिसको हमने नाम दिया था, और ये उसका फॉर्मूला है। बोलो प्लस, बोलो ना, बोलो ना, नाम क्या है? हाँ, तो शुरुआत यहां से की हमने। हम्म। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ने लगे, क्या आया? ओ, जैसे ही आर आया तो हमको पता चला कि आर अपने साथ स्टेबिलिटी को लेकर आता है, क्योंकि आर के पास एक स्पेशल ताकत है। कौन सी ताकत है सर are के पास? बोलो ना भैया। ये बंदा अपने इलेक्ट्रॉन सामने वाले को दे सकता है, ये एरो का मतलब ही वो है। क्या है कि ये बंदा दे रहा है, ये बंदा दे रहा है, क्या दे रहा है, क्या दे रहा है? इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है। लेकिन एज अ रिजल्ट क्या होता है भैया, ये बंदा अपने इलेक्ट्रॉन देता है, ठीक है, लेकिन एज अ रिजल्ट क्या होता है भैया, इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो एक बंदा आने से स्टेबिलिटी बढ़ा, दो बंदा आने से, तीन बंदा आने से, तो जैसे जैसे हम यहां से यहां जा रहे हैं स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी, और क्योंकि स्टेबिलिटी बढ़ रही तो हमको मालूम है उसके साथ साथ, तो क्या हम लिख सकते हैं कि भैया सबसे कम स्टेबल ये है, उससे ज्यादा ये है, उससे ज्यादा ये है, और सबसे ज्यादा सही है, तो क्या लिखा है इसको? बोलो ना यार, बोलो जोर से। अब जैसे जैसे स्टेबिलिटी बढ़ती है उसके साथ साथ में बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ती है। ओके, अब एवरीवन <clears throat> खाली एक काम करेंगे हम लोग, खाली एक एक एच कम करेंगे। क्यों सर एक एक एच कम करेंगे? क्योंकि एच रहा ना तो प्लस की साइन रहेगी, और अगर प्लस की साइन रही ना तो फिर वो एसिड बोलते हैं उसको, कॉन्जुगेट, बोलो ना। तो आप क्योंकि आप क्या लिख रहे हो, तो एक एक एच कम कर दो। सर एच कम करने से क्या होगा भैया, प्लस वाला साइन भी आप देख लेना, यहाँ पे क्या लिखा था प्लस, अब क्या लिखा है, क्या फर्क हुआ? हाँ, खाली एच कम नहीं हुआ। मैंने आपको एक दिन बताया था कि एच को वेरी गुड, किसी ने बोला प्रोटॉन भी बोलते हैं एच को, वेरी गुड गुड, प्रोटॉन भी बोलते हैं, ठीक है फाइन। भैया ये इसलिए बोलते हैं क्योंकि एच अपने साथ ये वाला चार्ज लेके आता है क्या, और आपको पता ना प्रोटॉन का यही तो चार्ज होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन सुना है ना, अब वो एरिया में जाएँगे नहीं अपन, लेकिन फिर भी इसीलिए भाई बंदा प्लस चार्ज लेके आता है। खैर ओके, तो भैया जब हम बेस की बात करेंगे तो यहाँ एन एच फोर था, अब कौन है, है ना, यहाँ पे देखना, यहाँ पे आर एन एच थ्री था, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे साथ साथ में एक प्लस साइन भी कम हो गया, ठीक है। तो जैसे जैसे ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी बढ़ रही थी वैसे ही, एक सेकंड सर, सर एक सेकंड सर, सर यहाँ पे ना देखो ये वर्ड नहीं है लेकिन यहाँ पे है, ऐसा क्यों सर, क्या वर्ड लिखा बाय the way, बोलो जोर से, बोलो जोर से। एक्सपेक्टेड मतलब भैया आपने कैलकुलेट नहीं किया, आपने खाली अंदाजा लगाया था और जब चेक किया तो वही हुआ। भैया बारिश अच्छी होगी तो फसल अच्छा होगा, है ना, तो बारिश अच्छी हुई तो हमने एक्सपेक्ट किया कि इस साल, इसको बोलते हैं एक्सपेक्टेड, कैलकुलेट नहीं किया, अंदाजा लगा दिया, तो हमने अंदाजा लगा लिया था, हालाँकि रिजल्ट वही मिला, ठीक है। तो याद रखना जैसे जैसे स्टेबिलिटी बढ़ेगी वैसे वैसे बेसिक, बेसिक स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी, ठीक है, फाइन। चलो चलो रेडी एवरीवन here, here सुनो मेरी बात। अरे मेरे को है ना एक प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, मुझे एक तकलीफ दिखाई दे रही है। क्या सर? अरे यहाँ तो ऐसा लिखा है, पहले उससे ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ, उससे ज्यादा, अरे बोलो ना, और उससे ज्यादा, अरे लेकिन यार इसके पहले भी हमने ये खेल देखा था। कहाँ देखा था सर? याद करो, ये देखो हमने ये ऑर्डर ऑफ बेसिक स्ट्रेंथ का खेल पहले भी देखा था, है ना। इधर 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 नहीं, इधर छोड़ के कहीं और है भाई, तू इधर ध्यान दे। ओके सुनो, लेकिन यार उसमें और इसमें कुछ फर्क नहीं दिख रहा आपको? कम ऑन, देखो खेल समझो अभी ध्यान से। एवरीवन here है, फर्क है, फर्क है, है ना। वहाँ पे कैसा था, <clears throat> नीचे सबसे कम, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, है ना। ये वाली साइन उल्टी हो गई थी। ये कब की बात है मालूम है? जब हमने इसको स्टडी किया था। किसको स्टडी किया था? और उसके साथ हमने बेसिक स्ट्रेंथ को कनेक्ट किया था, तब हमको कुछ ऐसा मिला था। लेकिन आज जब हमने ना एवरीवन इंडक्टिव इफेक्ट को स्टडी किया तो आंसर कुछ ऐसा मिला।
बोले इसका कम, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, greater than, greater than, greater than, है ना? ओके भैया, इससे समझ में आ रहा है यार, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, या तो हम कुछ गलत कर रहे हैं, हम तो गलत कर नहीं रहे यार, टेक्स्ट बुक से पढ़ रहे हैं, या तो और कोई फैक्टर है जो इसको इन्फ्लुएंस कर रही है लेकिन हम पकड़ नहीं पा रहे। सुनो मेरी बात ध्यान से, एवरी ईयर, एवरीबॉडी ईयर। कई सालों पहले ना, अ, यूरोप में एक बीमारी थी, पर्पल फ्लू करके कुछ बोलते थे उसको। अ, छोटे जो बच्चे ना, एकदम छोटे बच्चे, इन्फेंट बेबीज जो पैदा होते हैं, ओके, कुछ कुछ दिन में उनको फ्लू हो जाता था। जैसे ही पैदा होते थे कुछ दिन में उनको फ्लू हो जाता था और फ्लू हो गया, डेथ हो जाती थी उनकी। और ये लगातार चलते रहा कई सालों तक, कई महीनों तक मैं बोलूँगा, सालों तक। तो समझ में नहीं आ रहा था क्या हो रहा था। अब डॉक्टर सोच रहे थे शायद, शायद हम सैनिटाइज नहीं कर रहे बराबर, मतलब हाथ को बराबर धो नहीं रहे शायद, या और कोई रीजन होगा, और कोई रीजन होगा, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन बाद में ना एवरीवन, अब मैं कहानी को कट शॉर्ट करता हूँ, इतना टाइम नहीं है अपने पास। बाद में पता चला कि एक और फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस में आ रहा है, जो इनके पकड़ में नहीं आ रहा था। और वो क्या था मालूम? उसी वक्त है ना, जब ये बेबीज की डेथ हो रही थी, छोटे छोटे दो दो तीन तीन महीने के बेबीज की, उसी वक्त है ना, उस वक्त यूरोप में एक बीमारी फैली थी और डॉक्टर्स की कमी थी, बहुत शॉर्टेज थी। तो ये जो डॉक्टर्स है ना, ये डॉक्टर्स जो शाम में बेबीज वगैरह पे काम करते थे, ऑपरेट करते थे, ये लोग सुबह जो है ना डेड बॉडीज पे काम करते थे। भाई किसी की मौत हो गई, उसका पोस्टमार्टम कर रहे, ये कर रहे, वो कर रहे, वगैरह वगैरह वगैरह। और बाद में रिसर्च करने पे पता चला कहीं ना कहीं वहां के जो वायरसेस है, बैक्टीरिया है, यही डॉक्टर्स इन छोटे इन्फेंट बेबीज में ट्रांसफर कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे सुबह करके आते हैं, बाद में ये कर रहे हैं, तो वही चीज यहाँ पे ट्रांसफर हो रही थी। तो ऐसा ही कुछ है एवरीवन, कभी-कभी कुछ-कुछ फैक्टर हमारे दिमाग से छूट जाता है। वहां पे कुछ अलग आंसर आ रहा है, यहाँ पे कुछ अलग आंसर आ रहा है। इसका मतलब ये है कोई तो और बंदा है जिसको हमने अभी तक नोटिस नहीं किया। इस पूरे पैराग्राफ में ना यही जो बोला, जो भी मैंने अभी हिंदी में बोला ना, वही सब इंग्लिश में लिखा हुआ है, डिफिकल्ट लैंग्वेज में। एंड, एंड की कहानी बता, एंड में देखो लिखा हुआ है। इसका मतलब यह है कि there is some another कहानी का सारांश ये है, ठीक है, ओके। ये देखो भाई, दूसरा फैक्टर कौन है, तो ये निकला। क्या लिखा है सब बोलो, बोलो जोर से। अभी थोड़ी देर पहले क्या देखे थे हमने, influence of positive inductive effect, है ना? क्या देखे थे, इन्फ्लुएंस ऑफ, अभी क्या देख रहे हैं, आवाज यार। अब देखो इससे क्या हुआ, बोलो भाई इन्फ्लुएंस ऑफ सॉल्वेशन जोर से। हाँ ठीक है, चलो सब लोग यहाँ देखो, तो ये कौन है बंदा, बोलो ना, कॉन्जुगेटेड एसिड बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो? अब इसको डाल दिया हमने भैया वाटर में, कहाँ डाल दिए, वाटर में। भैया क्या वर्ड लिखा है ये, बाय, मतलब क्या करो, उठा के कहाँ डाल दो, और आपको मतलब वाटर चीजों को डिसॉल्व कर लेता है, उसी प्रोसेस को तो सॉल्वेशन कहते हैं, ठीक है। चलो भाई एवरीवन here. अब ये देखो, ये बंदे को हमने वाटर में डाल दिया, हर जगह से कौन आ गया, water water water. Okay sir, ये क्या है सर, आपको मालूम होना चाहिए क्या है। अरे बड़ा फेमस नाम है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। पहली बार सुन रहे हैं? नहीं ना, वाटर में डाले हाइड्रोजन, इसलिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो गई, ठीक है। अच्छा इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर भी ना ये बंदा कौन है, प्राइमरी अमाइन। कौन है, नोटिस करो, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी, यहाँ पे, ओ पॉइंट टू बी नोटेड। चलो भाई कहानी को आगे बढ़ाते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। दो और लोग हैं हमारे पास, वो था प्राइमरी, ये है आपका सेकेंडरी, है ना। तो भैया यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्ड है, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं है। अब टर्शरी इधर पे है लेकिन इधर पे नहीं है। इसका मतलब ये पढ़ो, द सॉल्वेंट वाटर, हाँ
One in R3NH plus. As a result, NH4 plus is best stabilized by solvation, while stabilization by solvation is very poor in R3.
अब सुनो एवरीवन, ये वाला कंसेप्ट क्या बोल रहा है, ये वाला कंसेप्ट क्या बोल रहा है कि भैया जितने आपके पास ये रहेंगे, बोलो ना जोर से, उतनी आपकी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। सुना कहानी क्या, ये वाला जो अप्रोच है, ये वाली जो सोच है, ये क्या बोल रही कि जितनी ज्यादा उतनी ज्यादा, जितनी ज्यादा उतनी ज्यादा, जितनी ज्यादा उतनी ज्यादा। तो भैया मेरे हिसाब से और आपके हिसाब से भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग सबसे ज्यादा किसके पास था, बोलो ना, बोलो ना, और सबसे कम किसके पास था?
है ना? इसीलिए यहाँ लिखा है भैया कि stability by solvation is very poor in this. मतलब वो वाली कहानी कुछ और बोल रही थी, ये वाली कहानी एग्जैक्टली उल्टा बोल रही है, है ना? वो वाली कहानी में हमने देखा था, यही है ना वो कहानी, ओके। ये वाली कहानी में हमने देखा था, इधर अच्छे से दिया गया है कि भैया जैसे जैसे आप यहाँ से वहाँ जाते हो स्टेबिलिटी बढ़ते जाती है, जबकि ये वाली कहानी में बताया जा रहा है कि नहीं भाई सबसे ज्यादा स्टेबल तो कॉन्जुगेट एसिड है, क्योंकि इसके पास एक दो तीन चार हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग का जब रोल हमने कंसीडर किया ना, उसके हिसाब से पता चला सबसे ज्यादा स्टेबल तो, और वो जो आखिरी में है वो तो सबसे वीक है, है ना? तो देखो दोनों अप्रोच अलग अलग आइडिया को बता रहे थे, ओके, लिखा है यहाँ पे, ठीक है। और इसीलिए एवरीवन, इसीलिए ओके, बाद में हमने क्या किया, दोनों कंबाइन करके, समझ में आ रहा है मेरी कहानी क्या है? ओके, क्यों कंबाइन किया? क्योंकि ये बंदा कुछ और बोल रहा है, ये बंदा कुछ ये बोल रहा है, ऐसी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, ये बोल रहा है ऐसी स्टेबिलिटी कम होगी, है ना? और स्टेबिलिटी के साथ में कौन कनेक्टेड है? बेसिक स्ट्रेंथ। जब स्टेबिलिटी बढ़ती है तो, अगर स्टेबिलिटी कम होगी तो, अच्छा दोनों अप्रोच सही है, तो हमने दोनों को क्या कर दिया, भैया तुम भी खुश रहो थोड़ा, बात समझ में आ रही है? ओके एवरीवन here, ये बात ध्यान से सुनो। अब हमने दोनों का कंबाइंड इन्फ्लुएंस पढ़ना है, पढ़ो जोर से। हाँ एंड ओके, तो देखो ये, ये डायग्राम सब कुछ क्लियर कर रहा है, बस इतना देख लो सारी कहानी क्लियर। ओके, तो भाई सबसे पहले हमने ये देखा था, क्या देखा था बोलो ना, अरे जोर से। और ये क्या कहता था कि जैसे जैसे आप यहाँ से यहाँ जाओगे स्टेबिलिटी बढ़ेगी। अच्छा फिर हमने क्या देखा भैया, इफेक्ट, सॉल्वेशन इफेक्ट। और वो एग्जैक्टली उल्टा बोलता था कि भैया जैसे ऐसा, ऐसा नहीं, ऐसा जाओगे तो क्या होगा, स्टेबिलिटी। तो जब दोनों को कंबाइन किए, देखो the net result, net result यानी दोनों का कंबाइंड रिजल्ट। तो कंबाइंड रिजल्ट से क्या पता चला, पढ़ो।
The basic strength increases Better stabilization of the corresponding conjugate acid.
Hold on, hold on, दोनों का कंबाइंड रिजल्ट बताया जा रहा है अभी, ठीक है? एवरीवन here, everyone here, दोनों का कंबाइंड रिजल्ट सुनो अभी ध्यान से। हाँ, तो क्या बोला जा रहा है भैया, नेट रिजल्ट ये है कि जैसे जैसे हम लोग जा रहे हैं NH3 से किसकी तरफ, हाँ, फिर वहाँ से जा रहे कहाँ पे, बोलो ना, तो बोले क्या हो रहा है, बोले बेसिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा है ड्यू टू बेटर स्टेबिलाईजेशन। अब बेसिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा है मतलब भैया स्टेबिलिटी इंक्रीज हो रही है, ठीक है, फाइन। बट ये कहाँ तक की कहानी है, कहाँ तक की कहानी है बोलो ना, यानी यहाँ से यहाँ तक की कहानी है सिर्फ। ओके, अब एक वर्ड आ गया, क्या वर्ड आ गया? और बट वर्ड क्या होता है कि भैया कुछ उल्टा होने वाला है। बट वर्ड तभी लगाते हैं ना जब कुछ अलग होने वाला है, कुछ उल्टा होने वाला है, बराबर है। ओके, बट पढ़ो,
But tertiary amine is weaker base than secondary amine because the stabilization of conjugate acid of tertiary amine by solvation.
लेकिन इस बंदे की बात हम अलग से करेंगे। क्यों अलग से करेंगे? क्योंकि पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से के हिसाब से तो भैया इसकी स्टेबिलिटी बहुत, लेकिन एवरेज सॉल्वेशन के हिसाब से इसी बंदे की स्टेबिलिटी सबसे, तो बाद में पता चला कि इसीलिए ना एवरीवन, यहाँ से यहाँ तक तो हमने जब ये निकाला, क्या निकाला, तब धीरे धीरे कहानी ठीक थी, लेकिन जब इसकी बात आ गई तो ये बंदा कुछ उल्टा बोल रहा है, ये बंदा बिल्कुल उल्टा बोल रहा है, तो पता चला यही वो बंदा है जिसमें, जिसमें ये कहानी आएगी। ये देखो यहीं पे लिखा कहाँ गया वो, कहाँ गया, कल पढ़े थे ना, ये देखो यहाँ से यहाँ तक ठीक चल रहा है, ओके, लेकिन इसका प्रॉब्लम क्या है, एक बंदा बोल रहा है इसकी स्टेबिलिटी, दूसरा बंदा बोल रहा है यही बंदा जिसकी स्टेबिलिटी सबसे कम है। तो बाद में पता चला भाई यही वो बंदा है जिसमें हमने साइन ने, साइन को हमने चेंज कर दिया। ओके, तो यहाँ से यहाँ तक ठीक है, लेकिन इसका साइन चेंज करना पड़ा। क्यों करना पड़ा? क्योंकि दोनों लोग दो अलग-अलग कहानियाँ बता रहे थे। ओके, तो हमने दोनों को सॉल्व करने के लिए यहाँ तक की कहानी सेम रखी और यहाँ की कहानी को हमने चेंज। ठीक है एवरीवन, तो भाई तुम भी खुश, तुम भी खुश, बात सही है एवरीवन। इस तरीके से मैटर को सॉल्व किया। ठीक है, तो ये है पूरी कहानी किसकी, किसकी, बेसिसिटी ऑफ अमाइंस या अल्काइल अमाइंस। ठीक है, तो भैया इसमें दो इंपॉर्टेंट कहानियाँ थी, एक थी पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट, याद है ना, और दूसरा था, अरे बोलो, पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट बोलता ऐसा जाओगे तो बेसिसिटी बढ़ेगी, स्ट्रेंथ बढ़ेगी। अब समझ रहे हो ना ऐसा मतलब क्या? सॉल्वेशन बोलता है नहीं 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 नहीं, ऐसा जाओगे तो बढ़ेगा। अब क्या करने का सर, ये सही है कि वो सही है? तो भैया रुको, तुमको इसका टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये जो लोग है ना जो बहुत मेहनत करते हैं, इन्होंने उसको भी सॉल्व कर दिया। इन्होंने बोला चलो ठीक है भैया, दोनों की बात मानी जाएगी, कोई नाराज नहीं रहेगा, यहाँ से यहाँ तक तुम अपनी चलाओ, भाई यहाँ पे सॉल्वेशन तू भी थोड़ी अपनी चला ले, दोनों खुश, सॉल्वेशन भी खुश, इंडक्टिव इफेक्ट भी खुश, सेटल मैटर अल्टीमेटली यहाँ जाके सेटल हुआ है। क्लियर एवरीवन? इसीलिए ये आंसर ऐसा आता है। ठीक है, कहानी समझ में आई एवरीवन? ओके चलो रिवाइज करते हैं।